चीन के शंगहाई शहर में बेबिंका तुफान ने जबरदस्त कहर बरपाया है। पिछले 75 सालों में शहर में आये ये सबसे शक्तिसाली तुफान है। इस तुफान के कारण जन जीवन ठप हो गया है। शंगहाई की केंदरी मोसम विज्ञान विद्शाला ने बताया कि तुफान 42 मीटर प्रत सेकंड की रफ्तार से चली हवाओं के साथ शंगहाई की पुडोंग डिस्ट्रिक्ट के लिंगांग इलाके में पहुंचा। प्रशासन ने किसी भी आपात इस्तिती से निपटने के ल शंगहाई में तबाही का मतलब है अर्बो डॉलर का नुकसान। तुफान ऐसा है कि चीन चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता है। हवा की रफ्तार इतनी है कि पेड हवा को अपने साथ ले जाए। शंगहाई में पिछले 70 सालों के दोरान सबसे ताकतवर तुफान कहा जा रहा ह ऐसा तुफान साल 1949 में आया था। शंगहाई की लोकल मीडिया के माने तो ये तुफान करीब साड़े 7 बजे सुबह यांगतजी नदी को पार कर गया। शंगहाई की सडके खाली हैं, लोग घरों में कैद हैं और तुफान के खत्म होने का इंतजार कर रहे हैं। चेन की सरक इतन निलंबित करने की घोशना की है। होंग कांग स्थित साउथ चाइना मॉर्निंग पोश्ट ने बताया कि रगवार तक 2.5 क्रोन की अबादी वाले इस विशाल शहर से 4,14,000 से अधिक लोगों को अनिस्थानों पर ले जाया गया। और शहर में सभी राजमार्गों को बंद कर दिया गया है। बतादे चीन में इन दिनों हत्योहारों की छुटियां चल रही है। ऐसे में सरकार ने लोगों से घरों के भीतर रहने की सला दी है। तूफान के चलते शंगहाई के कई रिजॉर्ट, एम्यूजमेंट पार्क और परेटन स्थलों को बंद कर दिया झाल